केंद्र सरकार के अगनिपत योजना का देश के कई राज्यों में जमकर विरोध हो रहा है यूपी बिहार और राजस्थान में हिंसक्त प्रदर्शन जारी हैं इसी बीच शुक्रवार 17 जून को कानपुर में वाटसिप ग्रुप का स्क्रीन शॉट वाइरल हुआ आरोपेस में उवाओं को हिंसा के लिए उकसाया गया इस वाटसिप ग्रुप का नाम है बॉयकॉट टी ओडी इस ग्रुप का जो स्क्रीन शॉट वाइरल हो रहा है उसमें एक मेंबर ने लिखा है नौबस्ता हमीदपुर रोड जाम करने की तयारी है कौन-कौन साथ देगा इसके बाद आगे चैट में एक ग्रुप मेंबर ने लिखा है रमादेवी की चौकी कूंप देते हैं इसके जवाब में ग्रुप के एक अन्य मेंबर ने लिखा वो उसके बाद का टागेट है आज तक से जुड़े संतोष शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक इस वाटसिप ग्रुप में 247 लोग जुड़े हुए हैं जो कानपुर शहर के अलग-अलग इलाकों में हिंसा फैलाने की बात कर रही हैं कानपुर पुलिस में क्या बताया वो भी आपको बताते हैं कानपुर के जॉइन पुलिस कमिशनर लॉइंड और आनंद प्रकाश तिवारी ने आज तक को बताया हिंसा फैलाने की साजश में जुटे 247 लोगों को पुलिस ने चिनहित किया है पुलिस को साथ मोबाइल नंबर मिले हैं जिनके आधार पर वे उन लोगों की धर पकल में जुटी हुई है चात्रों की आड में कानपुर का माहौल खराब करने की कोशिश की गई आपको बता दें कि आज देश के कई शहरों में हिंसक प्रदर्शन हुए हैं कई जगहों पर ट्रेन में आग लगाई गई है तेलंगाना के सिकंद्राबाद में पुलिस फाइरिंग में एक शक्स की मौत हो गई तो महीं बिहार के लखी सराय में एक शक्स की ट्रेन में दम ललन टॉप शुक्रिया दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है एप की ललन टॉप जो लॉंच होते ही कुछ ही घंटों में बन गया था नंबर वन प्ले स्टोर से एंड्रोइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगह पर मिलेंगे पलिटिकल किस से ललन टॉप शो चुनावी कवरेज परताल और आसान भाशा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सब से पहले क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाईए और दी ललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए